हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 का samajik vigyan का पेपर देखेंगे। फ्रेंड्स, इसमें आप सभी को तीन घंटे का समय दिया गया था, जो आपका सत्तर नंबर का पेपर पूछा गया था। फ्रेंड्स, यदि आप इस पेपर को तैयार कर लेते हैं तो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में सत्तर में सत्तर आप पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने ये बहुविकल्पीय पहले प्रश्न को देखते हैं। इसमें आपका पहला प्रश्न है कि फ्रांस में गणतंत्र की घोषणा किस वर्ष हुई। फ्रेंड्स, इसका ऑप्शन था आपके सामने उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी, उन्नीस सौ तीस ईस्वी, अट्ठारह सौ चौदह चौंतीस ईस्वी और अट्ठारह सौ इकहत्तर ईस्वी। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का राइट आंसर आपका था अट्ठारह सौ इकहत्तर ईस्वी। तो फ्रेंड्स, फ्रांस में गणतंत्र की घोषणा जो हुई थी अट्ठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में हुई थी। आपका अगला प्रश्न, जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है, यह कथन किसका है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका ऑप्शन था मैटरनिक, काबूतर, बिस्मार्क, मेटिस्नी। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का राइट आंसर था मैटरनिक। तो जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है, यह कथन मैटरनिक का था। आपका अगला प्रश्न, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था? तो फ्रेंड्स देखिए, आपका जो महात्मा गांधी के द्वारा तीन आंदोलन प्रमुख चलाए गए थे, उनसे आपके प्रश्न जरूर पूछेंगे। पहला प्रश्न आपका बन सकता है फ्रेंड्स कि महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन कब चलाया। देखिए यहाँ पे याद रख सकते हैं, असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन जो है आपका उन्नीस सौ बीस में ईस्वी में चला था, ठीक है। फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन जो आपका था, सविनय अवज्ञा आंदोलन आंदोलन आपका उन्नीस सौ तीस ईस्वी में चला था, ठीक है। फिर इसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है, ये तीनों महात्मा गांधी के द्वारा चलाया गया था और ये चला था उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। फ्रेंड्स, इन तीनों आंदोलन को आप याद रखिएगा, ये आपके पेपर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया था, तो उन्नीस सौ तीस में चलाया गया था। आपका अगला प्रश्न था, चौरी चौरा कांड किस वर्ष घटित हुआ था? तो फ्रेंड्स, ये इसका राइट आंसर होगा उन्नीस सौ बाईस, इसका राइट आंसर हो जाएगा चार, ठीक है। देखिए, आपका अगला प्रश्न था कि आर्थिक महामंदी का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था। ये आपके सामने था ऑप्शन उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ चौबीस, उन्नीस सौ सत्ताईस, उन्नीस सौ उनतीस। तो इसका राइट आंसर था उन्नीस सौ उनतीस। आर्थिक महामंदी का जो प्रारंभ हुआ तो उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। आपका अगला प्रश्न था, पर्वतों पर मृदा अपरदन का साधन है। तो फ्रेंड्स पर्वतों पर मृदा अपरदन का साधन क्या है? तो यहाँ पे इसका ऑप्शन है पवन, जल, हिमनदी, पशुचरण। तो इसका राइट आंसर होगा जल। तो फ्रेंड्स इस वीडियो का आप स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखें, आपको इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बताएंगे साथ में। चलिए देखिए अगला प्रश्न है, कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त है? तो देखिए फ्रेंड्स इसका ऑप्शन था लाल मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी और लेटराइट मिट्टी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होता है काली मिट्टी। काली मिट्टी में कपास की खेती की जाती है। आपका अगला प्रश्न था कि टाइगर प्रोजेक्ट किस वर्ष आरंभ किया गया था? तो टाइगर जो प्रोजेक्ट है 1973 में स्टार्ट किया गया था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा 1973। आपका अगला प्रश्न था कि भारत में विश्व का कितना प्रतिशत वर्षा होती है? इसका ऑप्शन था चार प्रतिशत, छः प्रतिशत, आठ प्रतिशत या दस प्रतिशत। तो इस प्रश्न का राइट आंसर था चार प्रतिशत। भारत में विश्व का चार प्रतिशत वर्षा होती है। आपका अगला प्रश्न है, टिहरी बांध परियोजना किस राज्य में है? इसका ऑप्शन है पंजाब, उत्तराखंड, गुजरात, यूपी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर था उत्तराखंड। तो टिहरी बांध कहाँ पे है फ्रेंड्स? उत्तराखंड में। आपका अगला प्रश्न है, काला सोना किसे कहते हैं? तो फिर देखिए इसका ऑप्शन था लोहा, कोयला, कपास, पेट्रोलियम। तो काला सोना जो कहा जाता है पेट्रोलियम को कहा जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पेट्रोलियम पदार्थ। आपका अगला प्रश्न था, बेल्जियम की राजधानी क्या है? इसका ऑप्शन था बैंकॉक, पेरिस, ब्रुसेल्स, न्यूयॉर्क। तो बेल्जियम की राजधानी फ्रेंड्स ब्रुसेल्स होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ब्रुसेल्स। आपका अगला प्रश्न था, कौन सा संघीय राज्य नहीं है? इसमें से फ्रेंड्स आपको बताना था कि कौन सा संघीय राज्य नहीं है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन था बिहार, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, गुजरात। तो फ्रेंड्स इस समय वर्तमान में आपको संघीय राज्य देखा जाता है टोटल 28 संघीय राज्य हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कि दिल्ली। दिल्ली जो है आपका एक संघीय राज्य नहीं है, जबकि बिहार, उत्तर प्रदेश और गुजरात एक संघीय राज्य हैं। आपका अगला प्रश्न था कि शिक्षा किस सूची का विषय है? तो फ्रेंड्स जो शिक्षा है इसका ऑप्शन था संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची और शिष्टता सूची। तो फ्रेंड्स जो शिक्षा सूची है ये शिक्षा किस में आता है? तो फ्रेंड्स समवर्ती सूची में आता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा समवर्ती सूची। आपका अगला प्रश्न था, भारत में संघीय राज्यों की संख्या कितनी है? देखिए फ्रेंड्स आपके सामने आया कि भारत में संघीय राज्यों की संख्या कितना है। तो फ्रेंड्स इस समय वर्तमान में भारत में टोटल 28 संघीय राज्य हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा दो। आपका अगला प्रश्न है, देश की अखंडता तथा एकता के लिए आवश्यक है, जिसका ऑप्शन था सत्ता की साझेदारी, सत्ता के विभाजन, राजतंत्र, इनमें से कोई नहीं। देश की अखंडता के लिए जो एकता के लिए आवश्यक है फ्रेंड्स, तो इन तीनों ऑप्शन में से कोई नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। आपका अगला प्रश्न था, सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में है? इसका ऑप्शन था आपके सामने असम, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, यूपी। तो सुंदरवन राष्ट्रीय जो पार्क है आपका फ्रेंड्स है पश्चिम बंगाल में। तो इस राइट, इसका राइट आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क है। ठीक है, आपका अगला प्रश्न था फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे देखते हैं आपका अगला है कि निम्न में से कौन सा देश विकसित है? तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे आपको बताना है विकसित देश। तो विकसित देश के अंतर्गत अमेरिका आ जाता है, फ्रांस आ जाता है, ये सब राज्य आते हैं। ठीक है, देखिए आपके सामने ऑप्शन था भारत, ब्राजील, बांग्लादेश या फ्रांस। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा फ्रांस। ठीक है, तो फ्रांस जो है एक विकसित राज्य है। ठीक है, जबकि भारत, ब्राजील और बांग्लादेश जो है आपका विकासशील देश है। सॉरी दोस्तों, ये देश है। आपका अगला सवाल, निम्नलिखित में से किसे औसत आय भी कहते हैं? तो फ्रेंड्स आपका ऑप्शन था कुल आय, राष्ट्रीय आय, प्रति व्यक्ति आय या सभी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा राष्ट्रीय आय। तो औसत आय भी कहते हैं किसे? राष्ट्रीय आय को हम क्या कहते हैं? औसत आय भी कहते हैं। आपका अगला प्रश्न था फ्रेंड्स, भारत में मत अधिकार की आयु क्या है? तो मत अधिकार की आयु मतलब कितने वर्ष के बाद आप मत अधिकार अपना मत दे सकते हैं? तो इसका ऑप्शन था पंद्रह वर्ष, अट्ठारह वर्ष, इक्कीस वर्ष, पंद्रह वर्ष। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर था अट्ठारह वर्ष। तो फ्रेंड्स अट्ठारह वर्ष के बाद अपना मत दे सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका बीस, बीस मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे। अब चलते हैं, देखते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न क्या-क्या इस पेपर में पूछा गया था। इसको देखिए और अपने नोट्स में इसको ट्रिक लगा दिया, इसे याद करिएगा। ये बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है फ्रेंड्स, तो इसे आप देखिए। चलिए, आपका प्रश्न था कि दो प्रश्न को उत्तर दीजिए। देखिए यहाँ पे चार प्रश्न, इसमें से दो प्रश्न का उत्तर देना था। यहाँ पे पहला था पूना पैक्ट पर किसके हस्ताक्षर हुए, उनकी दोष। पूना पैक्ट से संबंधित जितने महत्वपूर्ण पॉइंट बन सकते हैं उसको फ्रेंड्स आप याद रखिएगा। चिपको आंदोलन क्या है, ये पेड़ पौधों से संबंधित था चिपको आंदोलन, इसे याद रखिएगा। संघवाद की तीन विशेषता, संसाधन नियोजन प्रक्रिया का स्पष्ट, इन तीनों चारों प्रश्न में से दो प्रश्न का उत्तर देना था आपको, ठीक है। लेकिन आप अपने नोट्स में इन सभी प्रश्नों को इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा फ्रेंड्स, और इस पॉइंट को जरूर याद रखिएगा, ठीक है। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था कि नहीं चार प्रश्नों को उत्तर दीजिए। संघात्मक शासन एवं एकात्मक शासन में अंतर लिखना था आपको। अगला प्रश्न था भारत में सूती वस्त्र उद्योग पर उपनिवेशवाद का क्या प्रभाव पड़ा। अगला प्रश्न था जालियांवाला बाग हत्याकांड। फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जालियांवाला बाग हत्याकांड जो अमृतसर में हुआ था, इसको तो आप याद ही रखिएगा। ये घटना घटी थी आपको उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। जालियांवाला बाग हत्याकांड, इस पर जरूर आप याद रखिएगा इसको। अगला था आपका जैव विविधता क्या है, यह मानव जीवन के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, यह प्रश्न आपका आया था। बहुउद्देशीय नदी परियोजना से होने वाले लाभों का वर्णन कीजिए, इसके बारे में आप पढ़ लीजिएगा। भारत में पाई जाने वाली मिट्टियों के नाम लिखिए, जलोढ़ मृदा का वर्णन कीजिए, इसको आप याद रखिएगा। राष्ट्रीय आय वृद्धि हेतु प्रमुख उपयोग को लिखिए, इसको आप याद रखिए। इन सभी प्रश्नों को आप जरूर लिख लीजिए फ्रेंड्स, अपने नोट्स में जरूर इसको टिक लगा लीजिएगा।
नहीं लगाएंगे तो बाद में आपको बोर्ड के एग्जाम में बहुत ज़्यादा पछताना पड़ेगा। आपका अगला प्रश्न है मानचित्र के कार्य। देखिए ये था कि आपको मानचित्र भारत का नक्शा देता है, उस पर आपको इस पर टिक बनाता है। क्या था आपका प्रश्न? पहला था वह स्थान जहां 1916 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, इसके बारे में। वह स्थान जहां जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। देखिए फ्रेंड्स, जालियांवाला बाग हत्याकांड जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के लिए फ्रेंड्स, इसको आप याद ही रखिए। वह स्थान जहां गांधी ने अपना प्रथम सत्याग्रह आंदोलन चलाया था, इसका बारे में। वह स्थान जहां उन्नीस सौ उनतीस का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। अब अगला मानचित्र पे था कि भारत की राजधानी चिन्ह द्वारा दिखाना था। बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली प्रमुख नदी चिन्ह द्वारा सही दर्शाना था। किसी एक बंदरगाह को चित्र द्वारा नाम सही दर्शाना था। काली मृदा वाले क्षेत्र या राज्य को चिन्ह द्वारा सहित। उड़ीसा में स्थित प्रसिद्ध नदी घाटी परियोजना को चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाना था। फ्रेंड्स, तो ये आपका था ardhvarshik paper जो आपके 2023 में board exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आपको इसी प्रकार का पेपर प्राप्त करने के लिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें।